बच्चों नमस्कार, गणित की कक्षा में आपका स्वागत है। बच्चों आज हम गणित की कक्षा में कक्षा दो का अध्याय दस समय पे चर्चा करेंगे। ये आपके सीखने के प्रतिफल एम दो सौ बारह को विकसित करेगा, जिसमें आप सीखने के प्रतिफल एम दो सौ बारह को विकसित करेंगे, जिसमें आप सप्ताह के दिनों को और वर्ष के माह को पहचान सकते हैं। तो चलिए बच्चों प्रारंभ करते हैं। हम बच्चों देखते हैं कि सामान्य जीवन में जो हमारे दिन होते हैं उनके नाम क्या होते हैं बच्चों? अलग-अलग होते हैं। तो सप्ताह में कितने दिन होते हैं बच्चों? सात दिन होते हैं। कितने दिन होते हैं? सात दिन। इसमें आप देखे होंगे कि हमने हर एक दिन को अलग-अलग नाम दिया है, जैसे सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार और रविवार। तो बच्चों आप देखे होंगे कि हर एक दिन में हमारी जो कुछ क्रियाविधि रहती हैं वो बदल जाती हैं। जैसे कि अगर मैं आपसे पूछूं कि आपका सबसे पसंदीदा दिन कौन सा है, तो बच्चों आप क्या जवाब देंगे? रविवार। क्यों? आपके छुट्टी का दिन है। उसी प्रकार अगर मैं पूछूं कि सोमवार और बुधवार के बीच कौन सा दिन आता है बच्चों, तो आप क्या बोलेंगे? मंगलवार। अगर ये मैं पूछूं कि आज कौन सा दिन है, तो आप क्या जवाब देंगे बच्चों? तो अपने माता-पिता से पूछिए कि आज कौन सा दिन है। इसी प्रकार आप पूछिए कि कल कौन सा दिन था और आने वाला दिन कौन सा होगा। अब बच्चों जैसे मैं मान लेता हूँ कि आज का दिन गुरुवार है, तो कल कौन सा वार रहा होगा बच्चों? जी हाँ, बुधवार। क्यों? गुरुवार के पहले क्या आता है बच्चों? बुधवार। तो कल कौन सा दिन रहा होगा? बुधवार। वैसे ही मैं बोलूं कि कल कौन सा वार आएगा, तो बच्चों गुरुवार के बाद कौन सा वार आता है? शुक्रवार। तो कल कौन सा दिन आएगा? शुक्रवार। इसी प्रकार बच्चों आप देखिए कि आज कौन सा दिन है और उसके आधार पर आप कल के दिन का और आने वाले दिन का भी पता लगाइए।
इसी प्रकार बच्चों, आप देखे होंगे कि आपके गांव में कुछ विशेष दिन पर ही बाजार लगते हैं। तो आप पता लगाइए कि आपके गांव में कौन-कौन से दिन बाजार लगते हैं और उन दिनों का नाम क्या है। इसी प्रकार से आप देखते होंगे कि आपके स्कूल में जो आपको मध्याह्न भोजन मिलता है उसमें भी दिनों के आधार पर कुछ अलग-अलग सामग्री मिलती है। इसमें आप पता लगाइए कि आपको किस दिन मीठा मिलता है। इसी प्रकार आप देखे होंगे कि सप्ताह में एक दिन ऐसा आता है जिसमें आपके स्कूल की छुट्टी रहती है। तो बच्चों, ये तो आपको पता ही होगा, छुट्टी किस दिन रहती है बच्चों? रविवार को। तो बच्चों, इस तरह से हमने सप्ताह के दिनों के नाम सीख लिए। अब आप ये भी पता कीजिए कि आपका जो जन्मदिन है वह कौन से दिन को आता है। साथ में आप ये भी पता लगा सकते हैं कि आपके घर में जो बाकी सदस्य हैं उनका भी जन्मदिन कौन-कौन सा है। ये सब आप पता लगाइए। अब बच्चों, हम आगे देखते हैं। हमने जिस प्रकार सप्ताह के दिनों को अलग-अलग नाम दिया है, उसी प्रकार से हमने एक वर्ष में भी बारह भाग किए हैं, जिसे हम माह बोलते हैं। तो हम एक वर्ष में बारह माह लेते हैं। बच्चों, आपको यहाँ पे एक सुंदर सा चित्र दिखाई दे रहा होगा। इसमें देखिए, इसके चारों ओर माह के नाम लिखे हुए हैं। आप देखिए, इसके चारों ओर माह के नाम क्रम से लिखे हुए हैं। जिस दिशा में घड़ी की सुइयां चलती हैं उसी दिशा में माह का नाम लिखा गया है। साथ ही साथ आप देखिए कि माह के साथ कुछ संख्याएं भी लिखी गई हैं। बच्चों, यह संख्याएं उस माह में आने वाले दिनों की संख्या है। जैसे जनवरी के नीचे देखिए बच्चों, आपको इकतीस दिखाई दे रहा होगा, अर्थात जनवरी माह में इकतीस दिन होते हैं।
अब बच्चों आप देखिए, आपको फरवरी के साथ कौन सी संख्या दिखाई दे रही है? 28। तो फरवरी माह में 28 दिन होते हैं। साथ ही साथ आपको 29 भी दिखाई दे रहा है। तो 28 दिन भी होते हैं और 29 दिन भी होते हैं, परंतु 29 दिन चार साल में एक बार होता है और बाकी जो साल रहते हैं उसमें 28 दिन होते हैं। बच्चों इसी प्रकार आप देखिए, आपको पूरे माह लिखे हुए हैं और उनमें कितने दिन होते हैं ये भी दिए गए हैं। अब बच्चों हम इसी पे काम करते हैं। तो बच्चों आपको एक तालिका दिखाई दे रही है, इसमें देखिए आपको क्रमांक एक से बारह तक लिखे गए हैं और उसके बाद में आपको ऊपर देखिए माह के नाम लिखे गए हैं। तो बच्चों आपको ये चित्र देखते हुए एक से बारह महीने के पहले नाम लिखने हैं। उसके बाद उसके सामने आपको उस माह में कितने दिन होते हैं ये लिखने हैं। तो आप इस तालिका को पूरा कीजिए, ये आपके पाठ्य पुस्तक में दिया गया है। इस तालिका से हमें जो जो जानकारी मिल रही है उस पे हम कुछ चर्चा करते हैं। जैसे कि पहला, वर्ष में कितने माह होते हैं। तो आप देखिए बच्चों, आपने कितने महीने का नाम लिखा था? बारह। तो वर्ष में बारह माह होते हैं। उसी प्रकार हम बोल सकते हैं कि जनवरी और मार्च के मध्य में कौन सा माह आता है। तो आप तालिका देखिए बच्चों, कहाँ पे जनवरी था और कहाँ पे मार्च था। उन दोनों के बीच में आपको कौन सा माह नज़र आ रहा है बच्चों? हाँ, फरवरी। तो जनवरी और मार्च के मध्य फरवरी आता है। हम तीसरा अभ्यास देख सकते हैं कि अगस्त माह कौन से महीने के बाद आता है। तो बच्चों आप देखिए चित्र में अगस्त कहाँ पे लिखा है। अब देखिए बच्चों कि अगस्त के पहले माह का नाम क्या था? जुलाई। तो अब हम कह सकते हैं कि अगस्त जुलाई के बाद आता है। अगस्त में क्या करते हैं बच्चों? हाँ, पंद्रह अगस्त हमारे आज़ादी का दिन। आप अपने स्कूलों में झंडा फहराते होंगे। हाँ, तो पंद्रह अगस्त अगस्त माह में आता है। आइए बच्चों हम अगले अभ्यास में चलते हैं।
अब हमको बताना है कि आठवां माह कौन सा है। तो बच्चों, मैंने बताया था कि माह का नाम एक क्रम से लिखते हैं। पहला माह क्या बताया था मैंने बच्चों? जनवरी। तो आप गिनते हुए चलिए बच्चों, तो आप देखेंगे तालिका में आठवां माह कौन सा है बच्चों? जी हाँ, अगस्त। देखिए एक बार फिर से आ गया अगस्त। हमने आज़ादी मनाई है, तो आठवां माह का नाम भी क्या है बच्चों? अगस्त। अब बच्चों हम अगला अभ्यास देखते हैं। तो दिया है कि मई माह किस महीने के बाद में आता है। तो बच्चों आप तालिका देखिए और देखिए कि मई माह के पहले क्या लिखा है। तो क्या लिखा है बच्चों? अप्रैल। तो अप्रैल के बाद क्या आता है बच्चों? मई। अप्रैल का क्या खासियत है बच्चों? हाँ, हमारा जो सत्र होता है वह अप्रैल में समाप्त होता है और मई में आपको गर्मी की छुट्टियां मिलती हैं। अब हम आगे चलते हैं बच्चों। अगला अभ्यास दिया गया है कि जुलाई किस माह के बाद आता है। तो आप देखिए बच्चों, जुलाई के पहले क्या आता है? जून। तो हम कह सकते हैं कि जून के बाद जुलाई आता है। जून की खासियत बताइए बच्चों। हाँ, आपके स्कूल भी तो जून में ही प्रारंभ होते हैं, 16 जून से। तो जून के बाद क्या आएगा बच्चों? जुलाई। इसी प्रकार हम अगला अभ्यास देखते हैं कि वर्ष का तीसरा महीना कौन सा होता है। तो बच्चों, पहला महीना जनवरी, दूसरा फरवरी और तीसरा मार्च। तो वर्ष का तीसरा महीना मार्च होता है। अब बच्चों, हम गणतंत्र दिवस किस महीने में मनाते हैं? तो आप देखेंगे कि गणतंत्र दिवस यानी 26 जनवरी। तो क्या लिखा है बच्चों? जनवरी। अर्थात गणतंत्र दिवस हम जनवरी में मनाते हैं और जनवरी वर्ष का पहला महीना होता है। अगला अभ्यास देखते हैं। तो वर्ष का अंतिम माह कौन सा होता है बच्चों? तो अंतिम माह दिसंबर होता है। आप नए साल के खुशी मनाने के लिए दिसंबर में ही इंतज़ार करते हैं। और दिसंबर में खासियत क्या है बच्चों? क्रिसमस। हम 25 दिसंबर को क्रिसमस भी मनाते हैं। अब बच्चों आप देखिए, ये दिसंबर से पहले कौन सा माह आता है? तो दिसंबर से पहले आता है बच्चों नवंबर।
आप नवंबर में सामान्यतः दीपावली मनाते होंगे, क्योंकि लगभग दीपावली नवंबर में ही मनाया जाता है। अब बच्चों, आपको मैंने दिन के आधार पर अपना जन्मदिन निकालने के लिए बोला था। अब बच्चों, आप यह भी खोजिए कि आपका जन्मदिन किस माह में आता है, उस महीने का नाम आप बताइए। इसी प्रकार आप देखिए कि हम एक विशेष दिन को आपके नाम से अर्थात बाल दिवस के नाम से मनाते हैं। तो ये बाल दिवस किस महीने को आता है बच्चों? नवंबर के चौदह तारीख को हम बाल दिवस मनाते हैं। तो कौन से महीने में आया बच्चों? नवंबर में। तो चौदह नवंबर बाल दिवस होता है। इसी प्रकार बच्चों, हर माह कुछ न कुछ विशेष त्योहारें आते रहती हैं। आप देखिए कि कौन से माह को हमने कौन सी त्यौहार मनाई, हमने कब होली मनाया, हमने कब मकर संक्रांति मनाया, हमने कब ईद मनाया। इन सभी माह का नाम आप अभ्यास के रूप में करके देखिए। हमने कब छेरछेरा मनाया, आप ये सब अभ्यास करके देखिए। अगर आपको कोई समस्या आती है तो आप अपने घर में अपने बड़े भाई बहन या अपने माता पिता से उस प्रश्न को पूछ सकते हैं। बच्चों, अब हम मिलते हैं गणित की अगली कक्षा में कुछ नई अवधारणाओं के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।